Good morning students. You are welcome in the third science class. Today we will revise question answers of chapter 1 living and non-living things. तो बच्चों आज हम चैप्टर वन के जो क्वेश्चन आंसर्स हैं उनको रिवाइज कर रहे हैं। इनको हम समझेंगे और याद करेंगे। मैंने ये क्वेश्चन आंसर्स आपको आपकी फेयर नोटबुक में लिखने के लिए दिए थे। आशा है कि आपने ये लिख लिए होंगे। तो उनको आपने याद रख, याद भी करना है। ये आज के होमवर्क में है। और साथ साथ जो टेस्ट मैंने आपको दिया है आज एक्सरसाइज के बेस पर, उस एक्सरसाइज के टेस्ट को आपने अपनी रफ नोटबुक में पूरा करना है। इसमें केवल आप आंसर लिखेंगे और उन, उसके ऊपर आप क्लास टेस्ट लिखेंगे। सबसे ऊपर क्लास टेस्ट, उसके बाद अपने डिटेल लिखेंगे, नेम आपका क्या है, फादर नेम क्या है और विलेज ये आप लिखेंगे। और उसकी एक फ़ोटो खींच करके वो फ़ोटो साफ़ होनी चाहिए ताकि दिखाई दे। और उसको आप मेरे व्हाट्सएप नंबर जो कि टेस्ट के नीचे मैंने दिया हुआ है उस पर आप भेज देंगे। ओके, तो चलिए हम क्वेश्चन आंसर्स को रिवाइज कर रहे हैं। इसको भी आप याद करेंगे और कल हम इनका टेस्ट लेंगे। ओके, तो चलिए समझने की कोशिश करिए। फर्स्ट क्वेश्चन है, from where do you get your food. पूछा गया है कि आप अपना भोजन कहाँ से प्राप्त करते हैं। फ्रॉम वेयर मीन्स कहाँ से, गेट मीन्स प्राप्त करते हैं, योर फूड मीन्स आप अपना भोजन। तो हमें पता है कि हम दो जगहों से फूड लेते हैं, लेकिन हमें क्या पता है कि प्लांट्स या एनिमल्स हैं वो। तो आप देखिए, जैसे मान लो एग्जाम्पल के तौर पर आप रोटी खाते हो, तो रोटी जो बनती है वो किससे बनती है? गेहूं के आटे से। और गेहूं का आटा किससे मिलता है? गेहूं से। और गेहूं क्या है? एक प्लांट है। तो हो गया ना प्लांट से। ऐसे ही आप दूध पीते हो, दूध किससे मिलता है? गाय या भैंस से। तो गाय भैंस इसमें एनिमल्स में आ गए। तो हम दो सोर्स लिखेंगे इसमें कि एक तो यू से हम स्टार्ट करने के बजाय, क्योंकि हमसे पूछा जा रहा है तो हम वी लिखेंगे। हम, we get our food. We के साथ हमेशा आवर आता है कि हम हमारा भोजन, हिंदी में देखें तो हम हमारा भोजन प्राप्त करते हैं। Get from either, either means या तो, या तो प्लांट से और एनिमल्स या फिर जानवरों से। तो हम दो ही सोर्स लेते हैं, प्लांट्स या एनिमल्स। ठीक है, नेक्स्ट है नेम एनी टू एनिमल्स, ऐसे दो जानवरों के नाम बताओ दैट ब्रीथ थ्रू गिल्स, जो कि गिल्स से सांस लेते हैं। तो गिल्स से सांस लेने वाले मोस्टली तो क्या है, हमारी फिशेज हैं जो पानी में पाई जाती हैं, तो वो सांस लेने के लिए किसका इस्तेमाल करती हैं? गिल्स का इस्तेमाल करती हैं।
ठीक है, दूसरा फ्रॉग का नाम इसमें इसमें लिख सकते हैं। फ्रॉग वैसे जो अडल्ट फ्रॉग होता है, बड़ा जो मेंढक होता है, वो लंग्स से सांस लेता है, लेकिन जब वो छोटा बच्चा होता है, जब वो अंडे से बाहर निकलता है तो उस समय उसके पास लंग्स नहीं होते हैं और उस समय ये गिल्स से ही सांस लेता है। गिल्स आपने देखा भी होगा, जैसे शार्क जैसी मछलियाँ होती हैं तो उसमें क्या है, शार्क जैसी मछलियों में यहाँ पर माउथ के या हेड के पास में ऐसे लाइन लाइन सी होती हैं, चार या पाँच या ज़्यादा हो सकती हैं। तो ये लाइनें होती हैं, यही गिल्स होती हैं। इनके अंदर अगर देखा जाए तो गिल्स होते हैं जहाँ से ये सांस लेती है। एक्चुअली क्या करती है, ये पानी पीती है और इन गिल्स के थ्रू गिल्स में से बाहर निकाल देती है। ऐसे पानी पीती है और फिर गिल्स में से बाहर निकाल देती है। तो इस तरह से वो सांस लेती है। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट नेक्स्ट इसमें क्वेश्चन है कि where from where from where do plants get their food. अब ये प्लांट के बारे में पूछा गया है कि प्लांट्स अपना भोजन कहाँ से प्राप्त करते हैं। तो प्लांट्स का आपको पता ही है कि प्लांट्स जो है वो अपना खाना खुद बना सकते हैं। तो ये इसमें लिखेंगे कि प्लांट्स अपना खाना खुद बना सकते हैं। Plant can prepare their own food. Plant can prepare मतलब वो प्रिपेयर कर सकते हैं, मतलब बना सकते हैं। प्रिपेयर मीन्स बना सकते हैं। Their own food, अपना स्वयं का भोजन बना सकते हैं। तो विद the help of, अब किससे बना सकते हैं वो आगे हम और इसमें बताएंगे। With the help of air, water and sunlight, ये तीन चीज़ें उसको चाहिए जिससे वो अपना खाना बना सके। ठीक है, तो ये तीन नाम आपको ज़रूर याद रखने हैं कि पौधा अपना खाना किस चीज़ से बनाता है, तो आप लिखेंगे air, water and sunlight. Next पे चलिए अब, how do humans breathe. Humans जो हैं, मनुष्य जो हैं, हम कैसे सांस लेते हैं? तो हम, आपको पता है कि कौन सा ऑर्गन यूज़ करते हैं, तो हमारे फेफड़े होते हैं, लंग्स होते हैं। तो humans breathe through their lungs, वो अपने फेफड़ों से सांस लेते हैं। फेफड़े हमारे बॉडी में दो होते हैं, एक राइट साइड में और एक लेफ्ट साइड में। ठीक है, और आगे हमारी नोज से जुड़ा होता है, नोज से हवा अंदर जाती है और फिर दोनों लंग्स के अंदर चली जाती है और फिर वापस वहीं से आती है और फिर नोज से बाहर हो जाती है। ये तो आपको पता ही है कि हम सांस के रूप में ऑक्सीजन लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ते हैं। तो कार्बन डाइऑक्साइड का बाहर निकलना और ऑक्सीजन का अंदर आना इसी रास्ते से होता है। नेक्स्ट है, why must living things eat, मतलब वाई क्यों ज़रूरत है, लिविंग थिंग्स को खाना क्यों ज़रूरी है या उनके लिए खाना क्यों ज़रूरी है।
तो आप सभी को पता है खाना सभी के लिए ज़रूरी है। कोई भी लिविंग थिंग हो वो खाना खाती हैं, तो खाना किस लिए खाती हैं वो आपको यहाँ पर बताना है, ठीक है। All living things need food to live, जिंदा रहने के लिए वो खाना खाती हैं। अगर वो खाना नहीं खाएंगी तो मर जाएंगी। इसके साथ साथ food help them to grow, grow करने के लिए, ग्रो का मतलब बढ़ने के लिए भी उनको फूड की ज़रूरत पड़ती है। ओके, तो ग्रो करने के लिए भी फूड की ज़रूरत होती है, क्योंकि हम जो बड़े होते हैं तो उसके लिए फूड का एक पार्ट इम्पोर्टेंट होता है जो हमें हेल्प करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं हमारे हाई ऑर्डर्ड थिंकिंग स्किल के, जिसमें हम अपनी जो समझ है उसका इस्तेमाल करते हैं कि हमने क्या समझा है, उसके आधार पर इनके आंसर देने होते हैं। जैसे यह क्वेश्चन दिया हुआ है, a car moves and need petrol as fuel. जैसे कि हमें भोजन की ज़रूरत होती है, वैसे ही यहाँ पर कह रहा है कि जो कार है वो मूव भी करती है, आपको देखा कार, कार चलती है, एंड नीड पेट्रोल, और उसको पेट्रोल की ज़रूरत होती है एज ए फ्यूल, एक ईंधन के रूप में, वो फ्यूल के रूप में वो पेट्रोल लेती है, पेट्रोल डालना पड़ता है उसके अंदर। तो क्या हम ये मूव करने या और ये भी इस तरह से जो हमारा फूड है, जो हम फूड खाते हैं वो हमारी बॉडी के लिए फ्यूल ही है। जैसे पेट्रोल जो है वो कार को ताकत देता है चलने के लिए, वैसे ही फूड हमें ताकत देता है चलने के लिए या और वो दूसरे काम करने के लिए। तो ये कह रहा है कि is the car living, तो क्या हम कार को लिविंग समझें या नॉन लिविंग थिंग समझें? तो इसमें यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है कि क्या हम कार को लिविंग समझें या नॉन लिविंग। तो आप समझ सकते हो, इसमें नीचे एक हिंट भी दिया हुआ है कि कार क्या अपने आप मूव करती है, does the car move by itself. तो इसी बेस पर हम आंसर देंगे कि जो कार है वो मूव तो करती है, लेकिन वो अपने आप से मूव नहीं करती, हम उसको चलाते हैं, उसका, उसको घुमाना हो तो स्टेयरिंग घुमाते हैं, और उसको आगे बढ़ाना होता है तो एक्सीलेटर जो होता है उसको दबाते हैं, जिससे कि वो आगे बढ़ती है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे a car does not move, move नहीं करती है ऑन इट्स ओन, स्वयं से मूव नहीं करती है, मतलब कार खड़ी है और अपने आप ही चलने लग जाए, अपने आप कहीं पहुंच जाए, ऐसा पॉसिबल नहीं है। तो इस वजह से हम इसको लिविंग नहीं कह सकते। So it is a non living thing, इसलिए एक नॉन लिविंग थिंग है ये, ठीक है। नेक्स्ट है apple jam is non living. Apple जो एप्पल जैम जो होता है वो नॉन लिविंग है।
आपको पता है एप्पल जैम नो लिविंग में हम काउंट कर रहे हैं, but it is made from the fruits of apple plant. लेकिन ये बनता किससे है? एप्पल जैम जो बनता है वो एप्पल प्लांट के फ्रूट से बनता है या एप्पल से बनता है कह सकते हो। तो what is the difference between apple plant and apple jam? तो एप्पल प्लांट और एप्पल जैम में क्या डिफरेंस है? जबकि हम कह रहे हैं कि एप्पल जैम जो है वो नॉन लिविंग है, तो ये डिफरेंस क्या डिफरेंस है इसके अंदर, अंतर क्या है? तो इसके नीचे हिंट दिया हुआ है कि जो एप्पल जैम है वो अपने आप ग्रो नहीं करता या अपने आप मूव नहीं करता है। तो इसमें आप हिंट के हिसाब से, हिंट को समझते हुए ही इसमें आंसर दे सकते हैं कि apple plant can grow by itself. Apple plant जो होता है वो तो अपने आप बढ़ सकता है, अपने आप बढ़ता है और मूव करता है, grow and move. But apple jam can not grow. Apple plant जो होता है वो तो ग्रो करता है, यहाँ पर it self word को हम हटा सकते हैं, लेकिन अगर मूव करते इसको ग्रो एंड मूव तो फिर it self हम लिख सकते थे। But apple jam can not grow, लेकिन एप्पल जैम जो है वो ग्रो नहीं करता है, इसलिए हम कह सकते हैं कि जो एप्पल प्लांट एप्पल जैम है वो एक नॉन लिविंग थिंग है। ओके, तो ये क्वेश्चन आंसर हो गए हमारे। इनको आप अच्छे से याद करेंगे और अपनी रफ नोटबुक में लिख करके देखेंगे, ताकि जब इसका टेस्ट लें तो उस दौरान आप लिखने में दिक्कत या गलतियां ना हो। ओके, तो ये आपका आज का होमवर्क है। ओके, बाय बच्चों, एंड टेक केयर।